दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज मैं आपको badi singhi machli banane ka tarika बताऊंगी। तो दोस्तों, ये मैंने लिया है एक के जी singhi machli. ये मछली ताज़ी मछली है जो कि मैंने मार्केट से मंगाया है। बहुत ताज़ी मछली है और singhi machli दोस्तों ताज़ी होनी चाहिए, उसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है और हर मछलियों से इसका स्वाद बहुत ही अलग है। सारी मछली से इसका टेस्ट अलग आता है और सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है ये मछली दोस्तों। और सेहत के लिए जो फ़ायदेमंद होता है दोस्तों, उसे हर कोई खाना भी चाहेगा। तो अगर आप इस मछली को अभी तक नहीं खाएं दोस्तों, तो आप ज़रूर इस मछली को खाएं, क्योंकि सेहत के लिए जितना फ़ायदेमंद है हमारे, उतना और कोई मछली नहीं होती है जितनी कि ये होती है।
जैसे कि दोस्तों इसके मतलब विटामिन की बात कर ले तो इसमें होता है कि जैसे कि ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है, हड्डियां मजबूत रखता है मछली। और दोस्तों जिसके मतलब दिल की बीमारियों की शिकायत है, जिसकी आँख कमज़ोर है, ये सब चीज़ के लिए ये मछली बहुत ही फ़ायदेमंद है। और मतलब जैसे कि बहुत तरह के, जैसे हो गया दोस्तों सर्दी जुकाम बुखार, उसमें भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये मछली। अगर आपको इसकी पहचान नहीं है तो आप इसके सर के ऊपर आप देख सकते हैं, इसी से आपको इसकी पहचान हो सकती है।
और एक बात दोस्तों, अगर आपको singhi machli saaf karna नहीं पता है तो मैंने इसका वीडियो भी पहले आपको बता दिया है कि singhi machli आप कैसे साफ़ करें। अगर अभी तक वो वीडियो नहीं देखें तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके दोस्तों वीडियो देख सकते हैं कि आप इस मछली को कैसे साफ़ करें। पर यहाँ पे मैं आपको कुछ प्रोसेस बता देती हूँ कि आप इसे कैसे साफ़ करें। आप इसके जो मतलब कांटे होते हैं उसे आप हल्के हाथों से इस तरह से मतलब तोड़ लीजिए, तभी आप इसे साफ़ कीजिए। पहले इसके कांटे तोड़े तभी इसे साफ़ करें दोस्तों, नहीं तो इसके कांटे अगर आपको गड़ गए तो आपको बुखार आना निश्चित है। तो यहाँ पे मैं इसके पंखों को कैंची से काट दे रही हूँ, किचन कैंची से। आप इसे चाकू से भी कट कर सकते हैं, पर कैंची से बहुत ही आसान होता है मछली के पंखों को काटना। तो मैं इसे अच्छे से रगड़ के साफ़ कर लूँगी। तो यहाँ पे मैं इसे अच्छे से पूरा रगड़ रही हूँ, पूरे से सफ़ेद जब तक ना हो जाए तब तक इसे रगड़ूंगी, क्योंकि इसके सारे डस्ट अच्छे से आपको साफ़ करने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों कि इसे मैं कितने अच्छे से रगड़ के साफ़ की हूँ। बिल्कुल आपको इसी तरीके से रगड़ के साफ़ करना है। साफ़ करने के बाद इसे हम कट कर लेंगे। तो चलिए इसे हम कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे कट कर ले रही हूँ। आप इसे छोटा बड़ा किसी भी तरीके से कट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इसे मीडियम में कट कर रही हूँ। इस तरीके से आप चाकू धार डाल लें तभी ये जाके अच्छे से कटेगी। ये दोस्तों इसके पेट में आप देख सकते हैं कितनी सारी बाल है। मछली का अंडा है, आप इसे बना सकते हैं। अगर आपको मछली का अंडा banane ka tarika जानना है तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके वो भी वीडियो देख सकते हैं कि मछली के अंडे कैसे बनाएं। तो मछली को मैंने काट लिया है, इसे अब हम अच्छे से धो लेंगे। तो दो चार पानी से धो लेंगे।
तो मछलियों को मैंने धो करके अच्छे से तैयार कर लिया है। तो चलिए इसे अब हम बनाने के प्रोसेस पर चलते हैं। तो आप देख ही सकते हैं दोस्तों कितनी अच्छे से इसे मैंने धोया है। तो इसको बनाने के लिए दोस्तों यहाँ पे मैंने कुछ मसाले लिया है। तो सबसे पहले यहाँ पे दो छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची, यहाँ पे मैं पीपली दो ली हूँ, जावित्री ली हूँ, यहाँ पे मैं लौंग ली हूँ और यहाँ पे काली मिर्च है, दालचीनी का टुकड़ा, जायफल है, एक चम्मच जीरा है, उसके बाद यहाँ पे लहसुन है, दो प्याज है और थोड़े से अदरक है।
दो बड़ा चम्मच यहाँ मैंने धनिया लिया है, एक गांठ हल्दी का लिया है, चार पांच सूखी लाल मिर्च मैंने लिया है और दो बड़ा चम्मच भर के मैंने पीली सरसों लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इन मसालों को सिलबट्टे पे पीस के तैयार करेंगे। तो यहाँ मैं इसे सिल में पीस के तैयार करूँगी। आप चाहें तो मिक्सी जार भी कर सकते हैं, पर सिलबट्टे पे पीसने से मसाले में स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। तो सरसों हम डाल देंगे और पीस लेंगे। सरसों से दोस्तों मछली में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। मसाला पीसते हुए दोस्तों आपको एक बात और बता देती हूँ, अगर अभी तक इंस्टाग्राम और फेसबुक पे हमें फॉलो नहीं किए हैं तो नीचे दी हुई आईडी पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो मसालों को हम बहुत ही अच्छे से बारीक और महीन पीसेंगे। दोस्तों अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप ना भूलिएगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सारे मसालों को मैंने बहुत ही अच्छे से पीस लिया है। इसे हम किसी बर्तन में निकाल के रख लेंगे। तो सारे मसालों को मैंने रख लिया, चूल्हा मैंने जला दिया, उस पर रख दिया कोई बड़ा बर्तन, इसमें डालेंगे सरसों का तेल। मैंने सरसों का तेल डाल दिया। तेल जैसे गर्म होगा वैसे इसमें तीन प्याज, सूखी लाल मिर्च और तेज़पत्ता ऐड कर देंगे। तड़कों को हम बहुत ही अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि तड़का लाल ना हो जाए तब तक। दोस्तों वैसे तो मैंने मछली की बहुत अलग अलग रेसिपी बनाई हूँ, अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके दोस्तों वो रेसिपी देख सकते हैं कि अलग अलग तरीके की मछली आप कैसे बनाएं। तड़का अच्छे से जैसे लाल होगा वैसे इसमें मसाले ऐड कर देंगे और मसालों को हम बहुत ही अच्छे से भूनेंगे जब तक कि मसाले अच्छे से लगने न लगे। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक या स्वाद अनुसार। उसके बाद दोस्तों इसमें डालेंगे एक चम्मच रेड कश्मीरी चिल्ली पाउडर, थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिलाएंगे। इसे भी अच्छे से हम थोड़ा देर फ्राई कर लेंगे। तो मसाला जैसे नीचे अच्छे से लगने लगेंगे, तेल ऊपर आने लगेंगे, वैसे इसमें हम दोस्तों मछली को ऐड करेंगे। तो जो मछली हमने धो के रखा वो इसमें ऐड कर देते हैं और मछलियों को मसाले में अच्छे से मिला देते हैं। तो मछली को अच्छे से मिला देंगे। जब मसाला लगने लगेगा इसमें पानी डाल देंगे। तो यहाँ मैंने थोड़ा ज़्यादा ही पानी डाला है क्योंकि दोस्तों ये मछली थोड़ा लेट लगी पकने में, सात आठ मिनट तक इसे हम पकाएंगे। singhi बड़ी मछली मांस इसका तगड़ा होता है, तो इसलिए हम थोड़ा मतलब सात आठ मिनट तक पकाएंगे तो अच्छे से पक जाएगी। ढक देते हैं। तो मैं इसे सात मिनट के लिए ढकी हूँ।
तो मछली को पकते हुए सात मिनट हो गया, खोलेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ग्रेवी कितनी थिक हो गई है, कितनी कम हो गई है। देख ही सकते हैं मछली को पकते हुए कितना मतलब इतने समय में मछली परफेक्ट पक के तैयार हो गई होगी। तो इतना देर मैंने पकाया, फिर भी मछली आप देख सकते हैं मतलब फटी नहीं, अलग नहीं, चूर नहीं हुई। और कोई मछली होती तब तक टूट गई होती दोस्तों इसमें, पर ये मछली तो तगड़ी होती है, इसलिए इसे अच्छे से पकाना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने चूल्हे पर से उतार लिया है, इसमें ऊपर से हरा धनिया ऐड कर देंगे। उसके बाद इनको अच्छे से हम मिला देंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही टेस्टी दिख रहा है, बहुत ही अच्छा ये दिख रहा है, इसका स्मेल भी बहुत ही अच्छा आ रहा है। और singhi machli बहुत ही थिक और बहुत ही अच्छी बनी दिख रही है। तो मैं इसे सर्व कर लेती हूँ, इसको खा के बताऊंगी आपको कि इसका स्वाद कैसा है singhi machli का। वैसे दोस्तों मैंने छोटी singhi machli का तरीका बनाने के आपके साथ पहले ही शेयर किया है, अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। तो मछली दोस्तों मैंने सर्व कर लिया है, अब तो मुझसे रुका नहीं जा रहा, आपको जल्दी से खा के बताती हूँ इसका स्वाद कैसा है। तो ये देखिए दोस्तों singhi machli का आप देख सकते हैं कलर, इसका मतलब मांस का जो कलर है, हम्म, क्या स्वाद है खाने में। सच में दोस्तों इसका स्वाद बहुत ही अच्छा लग रहा है, मटन जैसा लग रहा है इसका स्वाद, मतलब इतना अच्छा है। और ये मछली एक कांटे की है, जैसे कि आप देख ही सकते हैं। तो ओनली इसमें एक कांटा है और मछली में ज़्यादा कांटे नहीं है इसमें। तो सच में दोस्तों ये बहुत ही टेस्टी इसका स्वाद है और खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। रसा चेक करते हैं। हम्म, रसा तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। सच में दोस्तों आप मटन खाना भूल जाएंगे अगर इस मछली को एक बार बना के खाएंगे तो। मछली के मतलब कलर को आप देख सकते हैं, इसका कलर कैसा है, पूरा लाल जैसे मांस होता है मटन का वैसे ही ये दिख रहा है और स्वाद बिल्कुल उसी तरीके का आ रहा है। और सारी मछलियों में आपको ये स्वाद नहीं मिलेगा जो कि इसका स्वाद है, कोई मछली में आपको ये स्वाद नहीं मिलेगा जितना टेस्ट इसका मतलब इस मछली में है। तो दोस्तों सच में बहुत ही अच्छी मछली है ये, बहुत ही अच्छी लग रही है खाने में। हम्म, कितना अच्छा स्वाद है। एक बार दोस्तों अगर इस मछली को आप बना के खाएंगे तो इसे बार-बार बना के खाना चाहेंगे। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे आपको खा के बता दी हूँ, आप भी बनाइए खाइए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।